मंच में उपस्तिर पूर्पर द्यासरकार के मंतरी जाईगुर रामान साव मंच में उपस्तिर डॉक्टर तावा स्वेता जी कवरेज हासमी जी नौजवान साथी दूसरा से आए आए गारजनों और ठास करके हमारे माता और बहना इसको सेर भी कीजिए ज़्यादा से दल लुक्टर दूसके मैं ठास करके अपने माता बहनां से पिस गुजारिश करना चाहूंगा की ध्यान पुर्वक सुनिये ये कोई छोटा मुटा लगाई नहीं है जो हम लोग जलता सुनने के लिए आगे सुनकर के चले गए ये इतना बराय लगाई है जो आज पूरे भारत के लोग प्रिसान है लेकिन जाहिल परदान मंतरी नालाएक ग्रे मंतरी कान में तेल देकर के सौया हुआ है आँख में पठ्टी बान करके सया हुआ है इसलिए मैं गुजारिस करूँगा कि ये जाहिल परदान मंतरी नालाएक ग्रे मंतरी से लगने के लिए हम लोगों को एक जुटा के साथ गंभिनता के साथ संविरान के दायरे में हम लोगों को प्रोटेस करना होगा हम लोग दिसंबर में जब 13 तारी को पहला प्रोटेस किये थे तो उस दिल लग रहा था कि हम अकेले निकले हैं लेकिन आज तो हम गर्द के साथ गाना चाहेंगे कि आज तो गाओं गाओं कर ये प्रोटेस निकल चुका है आज ये आंगलन का रूप ले लिए है इसलिए जब आंगलन का कोई भी चीज रूप ले ले तो उस चीज को जीतना बहुत आसान हो जाता है मैं मिस्टर मोदी से बात करना चाहूँगा मिस्टर मोदी जी आपने जब नर्सी चीए और नपी आर जो भायक के दोगों के माथे में खुपा है यह आपका सोच और आपका मंसा और आपका राट को में जला रहे हैं हम लोग जानके हैं और मैं आप लोगों को यकीन दिलाना चाहता हूँ इस साला कानौन को वापस को लेना परेगा हम यह बहुत सुच-बूच से का रहे हैं वापस उसको लेना परेगा अभी तो लोग प्रोटेस्ट पर ही है धरने पर उतराये हैं लेकिन जब आंदोलन का गुजरा रूप लेनेगा तो मिस्टर मोदी आप सुने होंगे हिट्लर का कहानी सुने होंगे नमरूप का कहानी सुने होंगे फिरोन का कहानी सुने होंगे और हम लोगोंने इतिहाथ में पराता कुरानों में पराता माभारत में सुना था क्या हाल हुआ था थी किसी से रहा है हिटलर हिटलर साई जब जर्मणी में यहुदियू के खिलाफ एक कानून लाया था और वो कानून यहुदियू को निकालने का था मैं आपको कह जाना चाहता हूं मिस्टर मोदी मिस्टर मिचा उसका तो अपने आप में मरने के लिए मजबूर हो जाना पर था लेकिन मैं इंशाल्ला मैं जामे के साथ कारा चाहूँगा इंशाल्ला आपका हो मुझसे बुरा हाल होगा क्योंकि मुझे पुरान पर यकीन है मैं मुसल्मान का बेका हूँ मैं एक मुमीन हूँ और एक मुसल्मान का मुसल्मान सच्चे मुसल्मान की भी हो इसे लिए अल्ला पर यकीन है और तुमरा आपका में दरुब दूरा हूँगा आपने क्या कानू लाया हमारे बारत के मुसल्मानों के खिलाए हमारे बारत के दलिप के खिलाए हमारे बारत के महतलिप के खिलाए हमारे भारत के आदी बजी के खिलाब आपको मैं बता जाना चाहता हूँ NPR का ही दूसरा रूप NRC है अभी NPR में आपसे हाधा कार माना जाएगा पैचान पत्र माना जाएगा जिनावरी लाइसस माना जाएगा और जितने भी कार्जाद हैं आपसे माना जाएगा और जो पधादी कारी होंगे जो छोटे कप्ये करंचारी होंगे वो कार्जाद लेके जाने के बाद वो आपको कुछ नहीं बोलेंगे और उसमें जिन डाउट फूल लिखेगा एक कलंगे एक आउट फूल लिखेगा उसी के अदार पर आपका जो अनिकान जा रहा है कि धर का तर्वे हो रहा है NPR हो रहा है उसी के माद्यां के आपको NPR में जो रहा जाए लगा जब आप NPR में आ गए जो पधादी कारी आपको लिखेगा वही पदहनी कारी के माधियं पे आपका सूची चला जाएगा सूची जाने के बाद जिसके निखा जाएगा वह बलोग प्रचान भी आ जाएगा देश्ट पर्ला यानि उत्हें आदि होगे जलीद भी होगे माजलीद भी होगे कि आपके निश्मी भी होगे जाएगा उस अधिस्टाना जाएगा ग्रोप में यहां पेरी आर्मारी के अधिया जाता हूं कि अधी पिसी को का अगल दाना है चाहे वो अधार खुदान हो चाहे जाता प्रेक्जान के मामला हो कोई को सब्सक्राइब नहीं लेना है हमको का जारी रहे गागा उसके बाप नहीं के बाद टाउट फूर जो कह जाएगा चापजाथ मौना जाएगा ते नहीं साहेगा वास क्या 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 कापजाथ है आप खासा ऑसाफा व्याता इस्को ले जाया जाएगा उसको ले जाया जाएगा लेकिन जो हमारे गरीब हाई है तो कोई कामजाब देखानी पाया हुआ इसको को प्रार दिया जाएगा किसी लिए इन लोगों ने है नाला एक ग्रहे मंतरी तुम कांक पूर्ट तुम दोनों पूर्ट पूर्ट है इसलिए आप मैं कुवां फ्राप नहीं करना चाहता हूँ और मैं तुम चैलेंज करना चाहता हूँ इसमारे अंगर ऑगा ग्रम है तो ठाजी फाल अपकिल गूर्ट फोजएगा है थाँ वितितों अहरत अधिडियर भी दोसफिर कोई चैले की और दोस्ताय माफी मालगर्पेशन को वापस करना होगा माफी मालगर्पेशन को वापस करना होगा मैं महस्켜पाई घांदी का सोच ये कre चलता हूँ अम्मेडव करका समीधान परेशन के रिया है और मेरां मेरां मेकर करका सम μου हम लोगों को दिवान भी देना पने लेकिन समीधान परेशन को नहीं है तुन क्या सोच्ते हो अरे बेकूफ हमारे ताफ हिल्बु भी है